Slip knot बनाने के बाद जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है Crochet में चेन्स बनाना। तो सबसे पहले स्लिप नॉट बनाएंगे, जो आप अब सीख चुके हैं कि किस तरह से बनाते हैं। स्लिप नॉट बनाने के बाद इस तरह से लेफ़्ट हैंड में इस तरह से फिंगर में थोड़े से thread को अपने फिंगर में इस तरह से रैप करेंगे और ये जो हुक है Crochet हुक को ये स्लिप नॉट में इस तरह से डालेंगे और इसे टाइट कर देंगे पुल करते हुए यहाँ से। और ये जो हुक का ये जो नॉच है यहाँ से इस तरह से इसे लेते हुए ये नॉट में से निकालते जाएंगे। तो ये फर्स्ट चेन हो गई, फिर से वही करेंगे सेकंड चेन, फिर से ऐसे ही करते जाएंगे third chain, fourth chain, fifth chain. तो इस तरह से चेन्स बनते जाएगी। आप फिर से देख सकते हैं। स्लिप नॉट बनाएंगे पहले इस तरह से। अब Crochet हुक को स्लिप नॉट के अंदर इंसर्ट करेंगे और ये जो thread है यहाँ से इसे पुल कर देंगे, नॉट हमारी टाइट हो जाएगी। और ये वर्किंग thread है जो हमने फिंगर पे रैप किया है इस तरह से। Crochet हुक की नॉच से इसे यहाँ से ऐसे पुल करते हुए ये गैप में से निकालेंगे, ये स्लिप नॉट में से। फिर से सेम रिपीट करेंगे, नॉच से पुल करते हुए इस तरह से निकालेंगे। तो second chain, third chain, pull करते हुए इसमें से निकालेंगे फोर्थ चेन, फिर से नॉच से ऐसे पुल करेंगे फिफ्थ, सिक्स चेन, सेवेंथ। तो जितनी चेन्स हमें बोली जाती है उतनी हम बनाते हैं Crochet में। तो ये चेन्स बनाने की प्रैक्टिस ज़रूर करें आप।